इस video में हम बात करेंगे सेल चेंजेस की और Evolution की। आप अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ पे एक मैंने छोटी सी स्लाइड तैयार की है जिसमें ये सारे पॉइंट्स जो हैं हम डिस्कस करेंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने मेंशन किया cell reproduction, environmental pressure, antibiotic resistance का हम एग्जाम्पल लेके ये बातें डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद करूंगा कि आपको जो है ये टॉपिक आपको समझ में आएगा और थोड़ी बहुत इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपको मिलेंगी। जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, मैं यहाँ पे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट बैक्टीरिया का एग्जांपल दूंगा, किस तरह से जो है वो Environmental pressure की वजह से बैक्टीरिया या कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है इवॉल्व होता है। तो चलिए video शुरू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं किस तरह से सेल चेंजेस और Evolution लिंक्ड है। तो अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो कंटेंट को लाइक करें। आज की video में दोस्तों एक बहुत ही सिंपल बात आपको समझाने की कोशिश करूंगा। मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि जो सेल चेंजेस होते हैं वो किस तरह से Evolution के लिए रिस्पॉन्सिबल रहते हैं। तो इसका टाइटल मैंने दिया है Cell Change and Evolution. बहुत ही बेसिक टर्मिनोलॉजी है। इसमें सबसे पहले बात करेंगे Cell reproduction की। Cell reproduction का मतलब होता है कि जब जो पेरेंट सेल है वो रिप्रोड्यूस होगी और डॉटर सेल्स की कंस्ट्रक्शन होगी। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे पेरेंट सेल से daughter cell, two daughter cells जो है बन गई और उसके बाद फर्दर डॉटर सेल से एक अलग जनरेशन कंस्ट्रक्ट होगी। और ड्यूरिंग that process क्या होगा, चेंजेस जो है वो हो सकते हैं। और दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात है, उन चेंजेस की वजह से एक बेटर सिलेक्शन ओवर टाइम जो है उन सेल्स की हो सकती है। तो जब बेटर सिलेक्शन होगी, चेंजेस होंगे, तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि वो इवॉल्व होगी पर्टिकुलर सेल। ये तो होगी पहली बात। दूसरी बात बात करेंगे Environmental pressure की। जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कि किस डायरेक्शन में जो है वो Evolution की एक प्रोसेस चलेगी। तो यहाँ पे एग्जांपल लें, जैसे ए जो है एक तरह का मान लीजिए सेल है, उसमें Environmental pressure ईपी बहुत ज़्यादा है तो लार्ज चेंजेस होंगे, बहुत ज़्यादा चेंजेस होंगे और एक अलग तरह की सेल कंस्ट्रक्ट होगी, सेल पॉपुलेशन कंस्ट्रक्ट होगी। और बी के केस में आप देख रहे हैं कि जो एनवायरमेंटल फैक्टर है, Environmental pressure जो है वो कम है, तो स्मॉल चेंजेस होंगे। तो जो प्रोसेस ऑफ Evolution के द्वारा जो next B one population construct होगी उसमें जो है अलग तरह के चेंज होंगे। तो Environmental pressure एक इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है। इसमें अगर एग्जाम्पल लें हम, जैसे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की बात करते हैं, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस में क्या होता है कि जो बैक्टीरिया होता है वो डेवलप कर लेता है रेजिस्टेंस अगेंस्ट एंटीमाइक्रोबियल एजेंट्स। तो क्या होगा कि घड़ी घड़ी बार बार एंटीबायोटिक्स जो यूज़ होंगी उनका बहुत ज़्यादा यूज़ होगा, तो बैक्टीरिया क्या करेगा, चेंजेस डेवलप करेगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप जो वाइट कलर के डॉट हैं ये एंटीबायोटिक्स हैं, और जब ये बैक्टीरिया कांटेक्ट में आएंगे पहले तो उनकी किलिंग शुरू हो जाएगी, लेकिन बाद में घड़ी घड़ी जो है अगर उनकी जो है यूज़ ज़्यादा होता गया और सेल जो है चेंजेस डेवलप कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, देखिए most of them were killed, लेकिन कुछ एक जो है कुछ एक जो है they were able to survive, और उन्होंने क्या किया उस कॉन्सेंट्रेशन में अपने आप को सर्वाइव करने की जो है स्ट्रेटजीज डेवलप कर ली। और इसमें आप देख रहे हैं कि वो पॉपुलेशन चेंज पॉपुलेशन जो है वो सिस्टम में आ गई, और ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस ऑर्गेनिज्म इसके केस में हम कह सकते हैं उनको। तो इस तरह से जो प्रेशर होता है वो फोर्स करता है चेंज को, और जिसको हम बाद में इवोल्यूशन कह सकते हैं कि इस जो सेल जो है बैक्टीरिया जो है वो इवॉल्व हो गया और उसने एक ड्रग रेजिस्टेंट स्ट्रेन जो है बनानी शुरू कर दी। तो एक बहुत ही बेसिक टर्म्स हैं दोस्तों, उम्मीद करूंगा कि जिस तरह से मैंने आपको समझाने की कोशिश की तो आपको एक आइडिया लग गया होगा कि किस तरह से Cell Changes और Evolution जो है आपस में कनेक्टेड रहते हैं। इस टॉपिक में बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन अभी जो अपने छोटे से video में कवर नहीं कर पाऊंगा मैं, लेकिन धीरे-धीरे अगर आप video देखते रहेंगे नेक्स्ट जो वीडियोस होंगे वो इस तरह के ही होंगे जिसमें यही टॉपिक जो है डिटेल में हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे दोस्तों। उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको ये पर्टिकुलर टॉपिक समझ में आया होगा। इस टॉपिक में हमने जानने की कोशिश की कि किस तरह से Cell reproduction आप देख रहे हैं यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है Evolution में, और Environmental pressure किस तरह से इंपॉर्टेंट होता है। साथ ही साथ हमने एक एग्जांपल डिस्कस किया एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस। तो अगर आपको ये video लेक्चर अच्छा लगा है, अगर आपको जो है ये video समझ में आया है, ये पर्टिकुलर टॉपिक जो है वो समझ में आया है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। video अच्छा लगा है तो video को लाइक ज़रूर करें। तो मिलेंगे अगले video में जहाँ पे हम इसी तरह के इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है डिस्कस करेंगे दोस्तों।